इस्राइल हमास युद्ध के बीच उत्तरी इस्राइल बॉर्डर पर हिजबुल्ला के भीशवड हमलों से अब हालात काबू से बाहर हो चले हैं जी हाँ, इस पूरे इलाके में मिसाइल, ड्रोन और रॉकेट हमलों की वज़ा से इत्राही त्राही मची हुई है हालात इतने भयानक हो चुके हैं कि जिसका अंदाजा लगाना भी मुश्किल है और हिजबुल्ला के इन हमलों को रोक न पाना IDF का सबसे बड़ा फेलियर माना जा रहा है हालाकि इसके पीछे दो वज़े हैं पहली तो ये कि इसरायलिस युद्ध को गाजा से बाहर नहीं जाने देना चाहता दूसरा ये कि गाजा में IDF को लड़ते लड़ते तकरीबन आठ महीने से जादा का वक्त हो गया है ऐसे वक्त में इसरायलिस सैनिक युद्ध की वज़े से काफी ठक चुके हैं और उत्तरी मोर्चे पर हिजबुल्ला को अपने पाउं पसारना इसकी सबसे बड़ी वज़े है दरसल गाजा में युद्ध शुरू होने के बाद से हिजबुल्ला ने इसरायल का अभी तक का सबसे बड़ा हमला किया हिजबुल्ला ने अब इस हमले में 150 से जादा रॉकेट और 30 से जादा आत्म घाती ड्रोन 15 इसरायली चौकियों पर दागे हैं और हिजबुल्ला के इस हमले की वज़े से इसरायल और लिबनान के बीच सीधे युद्ध का खत्रा और जादा बढ़ गया है दरसल हाली में IDF ने केर स्ट्राइक में हिजबुल्ला के सीनियर कमांडर तालेब अबदुल्ला को मार गिराया था और तब से ही हिजबुल्ला बदले की आग में बॉखलाया हुआ है और हालिया हमले को लेकर भी हिजबुल्ला का कहना है कि उसमें ये हमले अब्दुल्ला का बदला लेने के लिए किये हैं। दरसल अलजजीरा ने अपनी एक रिपोर्ट में कहा है कि हिजबुल्ला के साथ इतने हमले करके इस्राइली सेना को और आगे बढ़ने से रोकना चाहता है ताकि वो हिजबुल्ला पर हावी ना हो सके यही वज़ा है कि हिजबुल्ला ने कबजे वाले गोलन हाइट्स को मिलकर कई सेनने चौकियों पर हमले किया है वही इन हमलों को लेकर इस्राइली मीडिया का कहना है कि इन अटैक्स में कम से कम दो लोग खायल हुए है जबकि 15 जगों पर आग लग गई है वही इस्राइली सेना ने अपने बयान में कहा कि उसने कई हमलों को इंटरसेप्ट कर नाकाम कर दिया जबकि कुछ हमलों की वज़ा से आग लगने की घटनाये हुई है आपको बता दे कि हिजबुला इन इन हमलों के कुछ वीडियो भी जारी की है इन में से एक वीडियो में हिजबुला ने IDF के वहन को नुशाना बनाया है वीडियो में देख रहा है कि हिजबुला का एक लड़ा का लॉंचर से एंटी टैंक मिसाइल फिट करके उसे फायर कर रहा है और ये मिसाइल IDF की एक गाड़ी पर जा लगती है हिजबुला ने दावा किया है कि उसके इस हमले में IDF के कई सैनिक घायल हुए है या फिर उनकी मौत हुई है ऐसे ही एक दूसरे वीडियो में हिजबुला ने IDF की सैन नेवाहन बनाने वाली फैक्टरी को निशाना बनाया है इस वीडियो में साफ दिख रहा है कि घनी हरियाली के बीच एक सफेद रंग की बिल्डिंग पर रॉकेट बरस रहे है इसके बाद तीसरे वीडियो में हिजबुला के लड़ाके हैवी मशीन गन से IDF पर हमला करते हुए दिख रहे है एक लड़ाका हैवी मशीन गन वाली गाड़ी को हरियाली के बीच तैनात कर रहा है इसके बाद वो उसमें विस्फोटक लगा कर ताबड तोड़ तरीके से फारिंग शुरू कर देता है आपको बता दे कि हिजबुला का दावा है कि उसके इन हमलों में IDF को भारी मुक्सान हुआ है झाल